सो हेलो गाइस, मैं रवि वर्मा और आप देख रहे हैं ओनली हेल्थ Advice। तो आज इस वीडियो में सेफोपेराजोन के बारे में मैं बात करने जा रहा हूँ। काफ़ी इंपॉर्टेंट मेडिसिन है, तो अगर आप सेफोपेराजोन का इस्तेमाल करने इस्तेमाल करने वाले हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में इसके डोजेस के बारे में जानकारी दी जाएगी। अगर किसी एडल्ट में सेफोपेराजोन injection इस्तेमाल किया जा रहा है तो इसके पूरी डोज क्या होगा, इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं और किन बीमारियों में सबसे बेहतर इस्तेमाल किया जाता है सेफोपेराजोन इंजेक्शंस का, इसके कुछ Precaution के बारे में। तो बने रहिए इस वीडियो में, वीडियो लाइक ज़रूर करें और हो सके तो इस वीडियो को शेयर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन दूसरे लोगों तक पहुंच सके। तो पहले जानते हैं सेफोपेराजोन के बारे में। सेफोपेराजोन का एक इंजेक्टेबल रेंज अवेलेबल है और ये एक थर्ड जनरेशन एंटीबायोटिक है। ये मोस्टली सेफेलोस्पोरिन ग्रुप का सदस्य है। ये एक एंटीबायोटिक है जिसके कारण इसका इस्तेमाल मुख्य रूप से एंटीबैक्टीरियल के रूप में किया जाता है। यानी अगर आप बैक्टीरियल इन्फेक्शन से ग्रसित हैं, किसी भी तरह का अगर आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है तो वहाँ पे cefoperazone injection का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप इस इंजेक्शन का इस्तेमाल किसी भी वायरल इन्फेक्शन या तो फिर फंगल इन्फेक्शन में करते हैं तो वहाँ पे इसका रिजल्ट आपको कुछ भी दिखने नहीं जा रहा है। मोस्टली एक एंटीबैक्टीरियल, इसलिए बैक्टीरियल इन्फेक्शंस में ही cefoperazone injection का इस्तेमाल किया जाता है। तो आप जानते हैं सेफोपेराजोल इंजेक्शंस के यूजेस के बारे में। हालांकि सेफोपेराजोल इंजेक्शंस का इस्तेमाल काफ़ी सारी बैक्टीरियल इन्फेक्शंस में किया जाता है, लेकिन कुछ ऐसे इन्फेक्शंस हैं जहां पे सेफोपेराजोल injection का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर देखा गया है। उसमें से पहला है respiratory tract infection. Respiratory tract infection में सेफोपेराजोल injection का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर माना जाता है, चाहे वो अपर रिस्पायरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन हो या तो फिर लोअर रिस्पायरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन हो, दोनों ही इन्फेक्शंस में सेफोपेराजोल इंजेक्शंस का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर देखा गया है। अपर रिस्पायरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन में sinusitis, tonsillitis, pharyngitis, otitis media जैसी बीमारियां आती हैं और लोअर रिस्पायरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन में निमोनिया और ब्रोंकाइटिस जैसी बीमारियां आती हैं। अगर आपको खांसी की समस्या है यानी ब्रोंकाइटिस की समस्या है, काफ़ी ज़्यादा घरघराहट आपके सांसों सांस लेने के कारण हो रहा है तो वहाँ पे भी सेफोपेराजोल का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर देखा जाता है। अगर आपको मॉइस्ट कफ है या तो फिर ड्राई कफ है, दोनों ही कफ में सेफोपेराजोल injection काफ़ी बेहतर रोल प्ले करता है। निमोनिया में भी इसका इस्तेमाल काफ़ी बेहतर देखा गया है। हालांकि निमोनिया बच्चों में काफ़ी ज़्यादा उत्पन्न होता है, लेकिन बच्चे के केसेस में इस इंजेक्शन का इस्तेमाल नहीं की जाती है। बच्चे अगर निमोनिया से परेशान हैं तो उनके लिए कोई और भी इंजेक्शन लगवाया जा सकता है, लेकिन इस इंजेक्शन को काफ़ी सावधानीपूर्वक और न देने की सलाह दी जाती है, बच्चों में इस्तेमाल नहीं करने की सलाह दी जाती है। यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस में भी cefoperazone injection का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर माना गया है, यानी मूत्र मार्ग में जो संक्रमण उत्पन्न होता है वहाँ पे भी सेफोपेराजोन का इस्तेमाल किया जाता है। हालांकि यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन के लिए आपको कल्चरल टेस्ट करवाने की आवश्यकता पड़ सकती है, वहीं पर पूरी तरीके से जानकारी हो पाता है कि आपको कौन सा antibiotics की ज़रूरत पड़ेगी। तो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस में भी सेफोपेराजोन का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर माना जाता है। एब्डोमिनल इन्फेक्शंस में भी सेफोपेराजोन का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर माना जाता है। अगर आपके एब्डोमिनल में, स्टोमक में किसी भी तरह का इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शंस हुआ है तो वहाँ पे भी सेफोपेराजोन का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर माना जाता है। Skin and soft tissue infection में भी सेफोपेराजोन का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर माना जाता है, चाहे वो सेलुलाइटिस हो या तो फिर एम्पिटिगो हो, सभी तरह के skin and soft tissue infection में cefoperazone injection का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर माना जाता है। बोन एंड जॉइंट इन्फेक्शंस में भी cefoperazone injection का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर माना जाता है। अगर आपको बोन और में या तो फिर जॉइंट में, बोन के जॉइंट में कहीं पे भी इन्फेक्शंस पैदा हो रहा हो तो वहाँ पे भी सेफोपेराजोन का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर माना जाता है। सर्जिकल इन्फेक्शंस में भी सेफोपेराजोन का इस्तेमाल किया जाता है, वहाँ पे भी इसका रिजल्ट काफ़ी बेहतर देखा गया है। अगर आपको सर्जरी होती है और किसी भी तरह का इन्फेक्शन सर्जरी के दौरान होता है तो उस सिचुएशन में भी cefoperazone injection का इस्तेमाल किया जाता है और वहाँ पे भी रिजल्ट काफ़ी बेहतर देखा जाता है। अगर आपको स्टिचेज लगे हैं और स्टिचेज में पस आ चुकी हैं तो वहाँ पे भी सेफोपेराजोन का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर माना जाता है, उस पस को ख़त्म करने के लिए और इन्फेक्शंस को ख़त्म करने के लिए। तो कुछ ऐसी बीमारियां हैं जहां पे cefoperazone injection का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर माना जाता है। सेप्टिसेमिया जैसी बीमारियों में भी सेफोपेराजोन का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर माना जाता है। सेप्टिसेमिया एक सीवियर इलनेस है जो आपके ब्लड स्ट्रीम में उत्पन्न होता है। अगर आपके ब्लड स्ट्रीम में, खून में किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो चुका है तो वहाँ पे भी सेफोपेराजोन का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर माना जाता है और उसे ही सेप्टिसेमिया कहा जाता है। पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिसऑर्डर जैसी बीमारियों में भी सेफोपेराजोन का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर माना जाता है। पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिसऑर्डर एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ है जो कि महिलाओं में उत्पन्न होता है, उनके गर्भाशय को इन्फेक्ट करता है। तो पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिसऑर्डर में भी सेफोपेराजोन का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर माना जाता है। तो, तो कुछ ऐसी बीमारियां हैं जहां पे सेफोपेराजोन का इस्तेमाल काफ़ी बेहतर माना जाता है और उसका रिजल्ट काफ़ी बेहतर देखा गया है। तो आप जानते हैं सेफोपेराजोन से होने वाले कुछ साइड इफेक्ट के बारे में। हालांकि cefoperazone injection से सभी लोगों में इसका साइड इफेक्ट नहीं देखा गया है, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जिन्हें सेफोपेराजोन के द्वारा साइड इफेक्ट उनमें देखा गया है। तो अगर आपको किसी भी तरह का साइड इफेक्ट होता है तो वो सर दर्द की समस्या हो सकती है, उल्टी की समस्या हो सकती है, मतली की भी समस्या देखी गई है, खुजली की भी समस्या देखी गई है, आपके त्वचा पे रैशेस की भी समस्या, दाने निकलने की भी समस्या देखी गई, इंजेक्टेबल साइट पर, इंजेक्शन साइट पर स्वेलिंग की भी समस्या देखी गई है। अगर आपको किसी भी तरह का साइड इफेक्ट होता है तो बुखार, ठंड लगने की भी समस्या देखी गई है, दस्त की भी समस्या देखी गई है, रक्त में कमी की यानी खून की कमी भी देखी गई है। अगर आपको किसी भी तरह का साइड इफेक्ट होता है तो आप में खून की भी कमी हो सकती है। सेंसिटिविटी ऑफ लाइट की समस्या देखी गई है। अगर किसी भी तरह का साइड इफेक्ट होता है तो आप लाइट में निकलने से परहेज करेंगे, लाइट आपको पसंद नहीं होगा। तो कुछ side effect, common side effect हैं जो सभी लोगों में नहीं लेकिन कुछ लोगों में ज़रूर देखी गई है। इंजेक्टेबल साइट पर स्वेलिंग की भी समस्या देखी गई है। तो अगर आप इस इंजेक्शंस का इस्तेमाल करते हैं और किसी भी तरह का साइड इफेक्ट दिखता है तो आप तुरंत अपने नज़दीकी डॉक्टर से कंसल्ट करें, या तो फिर अगर आप इंजेक्शन दिलवा रहे हैं और उसी समय आपके शरीर में किसी भी तरह का अस्वस्थता दिखता है तो आप अब तुरंत अपने डॉक्टर्स को पूरा इंजेक्शन देने से रोकें और कहें कि मेरे शरीर में अस्वस्थता दिख रही है। तो किसी भी तरह का अस्वस्थता दिखे तो तुरंत अपने नज़दीकी डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो आप जानते हैं सेफोपेराजोन के कुछ Precaution के बारे में जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। अगर कोई महिला प्रेग्नेंट है यानी गर्भवती महिला है तो वहाँ पे इस इंजेक्शन का इस्तेमाल काफ़ी सावधानी पूर्वक करने की सलाह दी जाती है या तो फिर नहीं करने की सलाह दी जाती है। अगर कोई महिला ब्रेस्ट फीडिंग करवा रही है या अपने बच्चों को दूध पिला रही है तो वहाँ पे भी इस इंजेक्शन का इस्तेमाल काफ़ी सावधानी पूर्वक करने की सलाह दी जाती है। अगर आपको सेफोपेराजोन से एलर्जी है या तो फिर सेफेलोस्पोरिन ग्रुप के किसी भी मेडिसिन से एलर्जी है तो इस इंजेक्शन का इस्तेमाल नहीं करने की सलाह दी जाती है। अगर आपको लीवर की समस्या है या तो फिर जॉन्डिस की समस्या है, पीलिया की समस्या है, हेपेटाइटिस ए, बी या सी की समस्या है तो वहाँ पे भी इस इंजेक्शन का इस्तेमाल काफ़ी सावधानी पूर्वक करने की सलाह दी जाती है। इस इंजेक्शंस को पूरी डोज में लेने की सलाह दी जाती है। अगर आप इंजेक्शन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इस इंजेक्शन का इस्तेमाल पूरी डोज के साथ करें। तो आप जानते हैं सेफोपेराजोन के डोजेस के बारे में जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो एक से दो इंजेक्शंस लेने के बाद जब उनकी बीमारियां ठीक हो जाती है तो वो इंजेक्शंस लेना ज़रूरी नहीं समझते हैं और वो पूरी डोज नहीं लेते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें। अगर एक से दो इंजेक्शंस लेने के बाद आपकी बीमारियां ठीक भी हो जाती है तब भी आप पूरी डोज ज़रूर लें। तो इसका जो dosage है वो एक से दो ग्राम एक दिनों में है। अगर आप एक ग्राम इस्तेमाल कर रहे हैं तो एक दिनों में एक ग्राम इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आपकी सीवियरिटी काफ़ी ज़्यादा है तो आपको दो ग्राम इस्तेमाल करने की आवश्यकता हो सकती है। इसके जो रेंजेस है एक ग्राम, दो ग्राम और टेन ग्राम, लेकिन इसके जो डोजेज हैं मोस्टली एक से दो ग्राम, मैक्सिमम फोर ग्राम तक जा सकता है। इससे ज़्यादा इसका इस्तेमाल नहीं करने की सलाह दी जाती है। अगर आपको सीवियरिटी काफ़ी ज़्यादा है तो दो ग्राम इस्तेमाल कर सकते हैं, तीन ग्राम इस्तेमाल कर सकते हैं और मैक्सिमम सीवियरिटी है तो चार ग्राम तक इस्तेमाल किया जा सकता है, आ, लेकिन इससे ज़्यादा इस्तेमाल नहीं की जा सकती है। इसके जो डोजेज़ हैं वो सीवियरिटी के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर आपको काफ़ी ज़्यादा निमोनिया की परेशानी है, अगर रिस्पायरेटरी रिस्पायरेटरी ट्रैक इन्फेक्शंस काफ़ी ज़्यादा है, सेप्टिसेमिया से काफ़ी ज़्यादा परेशान है, ब्रोंकाइटिस से काफ़ी ज़्यादा परेशान है, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस सीवियर रूप ले लिया है, तो वहाँ पे इसके डोजेस बढ़ाए जा सकते हैं। इसके जो डोजेज़ हैं वो सात दिनों तक भी लग सकते हैं, पाँच दिनों तक भी लग सकते हैं, चौदह दिनों या तो फिर अठारह दिनों तक भी लगाया जा सकता है। लेकिन ये सिवियरिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको इसके डोजेज़ कितने दिनों तक लगवाना पड़ेगा। अगर आपकी सिवियरिटी काफ़ी ज़्यादा है तो चौदह दिनों तक भी इसके डोजेज़ लगाए जा सकते हैं। तो मोस्टली इसके जो डोजेज़ हैं वो एक ग्राम से लेकर दो ग्राम, मैक्सिमम फोर ग्राम तक एक दिनों में जा सकता है। डोजेज़ हमेशा याद रखें और पूरी डोज जब भी आप इसका इस्तेमाल करें पूरी डोज के साथ करें। कुछ दवाओं के साथ इसका इंटरेक्शन भी देखा गया है, जैसे जेंटामाइसिन, मिकासिन, टेट्रामाइसिन के साथ इसका इंटरेक्शन भी देखा गया है। इन सभी इंजेक्शंस के साथ सेफोपेराजोन का इस्तेमाल नहीं करने की सलाह दी जाती है। हो सकता है अगर आप मिकासिन, टेट्रामाइसिन या तो फिर जेंटामाइसिन का इस्तेमाल करते हैं तो हो सकता है सेफोपेराजोन का जो रिजल्ट हो वो काफ़ी कम हो जाए या तो फिर ख़त्म हो जाए। तो इन सभी कुछ ऐसे इंजेक्शन्स हैं जिसके साथ सेफोपेराजोन का इस्तेमाल नहीं करने की सलाह दी जाती है, उसका इंटरेक्शन देखा गया है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर जरूर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन दूसरे लोगों तक पहुँच सके।